Everyone, welcome to Byju's exam prep. मैं आप सभी का बायजूस एग्जाम प्रेप में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। साथियों, स्टार्ट करेंगे सेशन को। Good evening to all of you. Shailja, Nidhi, Sakshi, Neeraj and Kavita सबसे पहले स्टूडेंट्स ने ज्वाइन किया है। मैं उम्मीद करूंगा दोस्तों इस क्लास के लिंक को अपने साथियों के पास शेयर कर देंगे। दोस्तों टॉप 500 सीरीज को हम कर रहे हैं और इसमें आज हम भाग नंबर 2 दोस्तों देखने की कोशिश करेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट भाग। और यहाँ पर जितने भी प्रश्न होंगे दोस्तों उसकी चर्चा बड़े विस्तृत रूप से आपके साथ की जाएगी। तो सभी स्टूडेंट दोस्तों अच्छे तरीके से इस क्लास को एक्सेस करेंगे और चीजों को समझने की कोशिश करेंगे। पार्ट वन की पीडीएफ दोस्तों आपके पास हमने अवेलेबल करवा दी है। पार्ट वन की पीडीएफ आपके पास पहुंच गई होगी, आपको पता होगा, आप उसको एक बार रिवाइज कर लीजिएगा। पार्ट टू की पीडीएफ भी आपके पास टेलीग्राम चैनल के माध्यम से दोस्तों, और यहाँ पर कमेंट सेक्शन में मैंने पिन करवा दिया है उस वीडियो से पहले, तो आप उस वीडियो को भी वहां जाकर एक्सेस कर सकते हैं, इस बात को याद रखेंगे। तो चलिए साथियों स्टार्ट करते हैं सबसे पहले प्रश्न के साथ। सबसे पहला प्रश्न है दोस्तों आप लोगों का, याद रखिएगा, निम्नलिखित में से किसे नवंबर 2022 के लिए शिकायत निवारण सूचकांक में सभी ग्रुप ए मंत्रालय, विभागों और स्वायत्त निकायों में प्रथम रैंक से सम्मानित किया गया है? साथियों इसमें से किसको अवार्ड दिया गया है first rank among all group A ministries? जितने भी दोस्तों हमारे ग्रुप ए मिनिस्ट्रीज हैं, डिपार्टमेंट्स हैं, ऑटोनॉमस बॉडीज हैं, जिन्होंने दोस्तों शिकायत निवारण सूचकांक यानी कि ग्रीवेंस रिड्रेसल इंडेक्स में नवंबर 2022 में दोस्तों फर्स्ट रैंक हासिल करी है, इसमें से कौन सा संस्थान आप लोगों को देखने को मिलेगा? सब लोग आंसर करें, बहुत ही शानदार क्वेश्चन है दोस्तों जी, बताइए। <clears throat> साथियों याद रखिएगा, ये यहां पर जीत हासिल की है या रैंक हासिल करी है यूआई, किसने? यूआईडीआई बोलते हैं दोस्तों, unique identification authority of India, यानी कि भारतीय विशेष पहचान प्राधिकरण। साथियों याद रखिएगा, इसके द्वारा लगातार फोर्थ मंथ, लगातार दोस्तों fourth month, fourth consecutive month साथियों ये जीत हासिल कर रहा है, फर्स्ट रैंक लेकर आ रहा है, अवार्ड मिल रहा है ग्रीवेंस रिड्रेसल इंडेक्स में, जहां पर आप लोगों की शिकायत का निवारण करने की क्या करते हैं, बात करते हैं। बात क्लियर है सब लोगों को? अगला प्रश्न दोस्तों देखते हैं हमारा अगला प्रश्न आपका क्या है साथियों, chief justice of India D Y Chandrachud ji के द्वारा दोस्तों किस राज्य के 10 जिलों में जिला न्यायालय डिजिटाइजेशन हब का उद्घाटन किया गया? दोस्तों chief justice of India D Y Chandrachud ने वर्चुअली इनॉग्रेट किया है डिस्ट्रिक्ट कोर्ट डिजिटाइजेशन हब, जिसे डीसीडीएच के नाम से जानते हैं। दोस्तों किस राज्य के दस जिलों में इस चीज की पेशकश की गई है और इसको लाया गया है? सब लोग आंसर करें। तो साथियों याद रखिएगा, भारत के मुख्य न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़ के द्वारा दस जिलों में, जिस जिले के, जिस राज्य के दस जिलों की यहाँ पे बात की जा रही है, वो राज्य है दोस्तों आप लोगों का उड़ीसा। <clears throat> कौन सा राज्य है? उड़ीसा राज्य दोस्तों आप लोगों को देखने को मिलेगा। Good evening to all of you. दोस्तों इस क्लास के लिंक को अपने सभी साथियों के पास शेयर कर दीजिएगा, जो भी आपके साथी हैं सभी के पास इस क्लास के लिंक को पहुंचाने की कोशिश करें। <clears throat> अगला प्रश्न आपका दोस्तों, भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव, इंडिया इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल दोस्तों किस का आठवां संस्करण, इसका कौन सा संस्करण है? तो आठवां संस्करण दोस्तों कहां पर, कौन से शहर में आयोजित किया जा रहा है, इसके बारे में बताएं। साथियों याद रखिएगा, भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव का आठवां संस्करण दोस्तों ये आयोजित किया जाएगा आप लोगों का कहां पर? भोपाल में। कहां पर आयोजित किया जाएगा दोस्तों? भोपाल में आपका आयोजित किया जाएगा, इस बात को याद रखेंगे। चलिएगा आगे बढ़ते हैं साथियों, अगला प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा देश यूक्रेनी लोगों के साथ खड़े अंतरराष्ट्रीय सम्मेलन की दोस्तों मेजबानी करेगा? दोस्तों which of the following country will host an international conference standing with the Ukrainian people. दोस्तों यहां पर कौन सी कंट्री मेजबानी करेगी एक इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस की जिसमें यूक्रेनियन पीपल के साथ खड़े रहने की बात की जा रही है? दोस्तों सब लोग एक बार आंसर करें, क्या राइट आंसर होगा इस क्वेश्चन का? तो साथियों याद रखिएगा, इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा आप लोगों का फ्रांस। ठीक है, तो फ्रांस यहां पर दोस्तों मेजबानी करेगा एक अंतरराष्ट्रीय कॉन्फ्रेंस की जिसमें हम बात कर रहे हैं standing with the Ukrainian people के साथ, याद रखें। अगला प्रश्न साथियों आप लोगों का, विच एयरलाइन, दोस्तों यहां पर क्वेश्चन है आप लोगों का, which airline has been awarded the safety performer of the year award by GMR Delhi airport awards for being the top performer among the self handling airlines. दोस्तों स्वयं स्वयं संचालन एयरलाइनों में शीर्ष प्रदर्शन करने के लिए किस एयरलाइन को जीएमआर दिल्ली एयरपोर्ट अवार्ड्स द्वारा safety performance of the year पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? साथियों यहां पर यह पुरस्कार दिया गया है स्पाइस जेट को। किसको दोस्तों? स्पाइस जेट को यहां पर best safety performance of the year award से नवाजा गया जीएमआर दिल्ली एयरपोर्ट अवार्ड्स के द्वारा। यह बात ध्यान रखिएगा, टॉप परफॉर्मर की कैटेगरी में इसको नवाजा गया है, इस बात को याद रखिएगा। <clears throat> अगला प्रश्न साथियों आप लोगों का, हाल ही में 25वें श्री चंद्रशेखरेंद्र, दोस्तों चंद्रशेखरेंद्र की बात कर रहे हैं या चंद्रशेखर तो नहीं है, चंद्रशेखर चंद्रशेखरेंद्र सरस्वती नेशनल, दोस्तों यहां पर हम बात कर रहे हैं एमिनेंस अवार्ड की, जिसको एस आई ई एस अवार्ड से जाना गया।
तो यानी कि सरस्वती नेशनल एमिनेंस अवार्ड दोस्तों इससे किसको सम्मानित किया गया है? बहुत ही शानदार प्रश्न आप सब लोगों के लिए, आंसर करें साथियों। किसको दोस्तों यहां पर नवाजा गया? तो याद रखिएगा यहां पर साथियों नवाजा गया है वेंकैया नायडू को, एस आई ई एस, ठीक है, जो हमारे साथियों सरस्वती नेशनल एमिनेंस अवार्ड है इसकी कैटेगरी से यहां पर 25वें Shri Chandrasekharendra Saraswati national eminence award से नवाजा गया भारत के दोस्तों पूर्व राष्ट्रपति माननीय श्री वेंकैया नायडू जी को, इस बात ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न साथियों आप लोगों का, निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय अभिनेता उन 8 लोगों में शामिल है जो एक अंतरिक्ष यान पर चंद्रमा के चारों ओर उड़ान भरेंगे? बताइए साथियों, कौन सा इंडियन एक्टर है दोस्तों इन 8 लोगों में जो who will take flight around the moon on a spaceship? Answer करिएगा सब लोग साथियों, बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। <clears throat> कौन यहां पर आपको देखने को मिलेंगे, जरा आंसर करें साथियों। तो साथियों इस क्वेश्चन का राइट आंसर है आप लोगों का देव जोशी, ठीक है। देव जोशी साथियों भारतीय, उन भारतीय अभिनेताओं में से हैं, उन 8 लोगों में शामिल हैं, भारतीय अभिनेता हैं जो एक अंतरिक्ष यान पर चंद्रमा के चारों ओर उड़ान भरेंगे, ये बात ध्यान रखें। अगला प्रश्न साथियों आप लोगों का, हाल ही में 10,000 टेस्ट रन बनाने वाले इतिहास में तीसरे क्रिकेटर कौन बने हैं? दोस्तों who has become the third cricketer in the history to score 10,000 test runs recently? साथियों यहां पर ये जो आपका मोर्चा है या इस इतिहास को रचने वाले हैं दोस्तों आप लोगों के जो रूट। और ऐसे पेपर में क्वेश्चन बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं, ऐसे प्रश्न बीपीएससी के फेवरेट हैं दोस्तों, आपको बता दूं, और हर पब्लिक सर्विस कमीशन के फेवरेट क्वेश्चन के अंतर्गत आता है। और जो रूट दोस्तों ये कौन से क्रिकेट टीम के मतलब कप-, कप्तान थे, भूतपूर्व कप्तान थे दोस्तों। तो याद रखिएगा साथियों ये फॉर्मर इंग्लैंड कैप्टन के रूप में देखे जाते हैं। ये दोस्तों भूतपूर्व आपके फॉर्मर कौन हैं? ये फॉर्मर इंग्लैंड टीम के आपके कौन थे साथियों? कैप्टन के रूप में देखे जाते हैं। इंग्लैंड टीम के कौन थे साथियों? कैप्टन आपके कहलाते हैं माननीय श्री जो रूट साहब, ये बात ध्यान रखिएगा। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं साथियों। किस टीम के चौथे टेनिस प्रीमियर लीग 2022 के चैंपियन के रूप में ताज पहनाया गया है? Which team has been crowned as champions of fourth tennis premier league 2020? दोस्तों जो चौथी टे-, टेनिस प्रीमियर लीग हुई है उसमें साथियों आप लोगों को बताना है यहां पर जीत का ताज यहां पर किसको दोस्तों चैंपियन के रूप में ताज पहनाया गया है। तो याद रखेंगे साथियों ये है आपकी Hyderabad striker. Very important question, very good. Kavita Singh Shailaja ने बिल्कुल सही आंसर किया है यहां पर। हैदराबाद स्ट्राइकर दोस्तों आपके इस प्रश्न का राइट आंसर आपको देखने को मिलेगा, ये बात ध्यान रखिएगा। क्लियर है बात सब लोगों को दोस्तों, समझ में आ रही है, कोई दिक्कत तो नहीं? चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला प्रश्न यहां पर देखते हैं। Which of the following country has Printed the first bank notes, currency notes with two women signature. दोस्तों यहां पर किस देश ने दो महिलाओं के हस्ताक्षर वाला पहला बैंक नोट, मुद्रा नोट छापा है? यहां पर दो महिलाओं के दोस्तों आपके क्या होंगे, साइन आप लोगों को दोस्तों देखने को मिलेंगे। ठीक है, दो महिलाओं के दोस्तों साइन आप लोगों को यहां पर देखने को मिलेंगे। तो कौन से देश ने दोस्तों ऐसा किया है, याद रखें। तो साथियों United State of America, USA की जो फाइनेंस मिनिस्ट्री है, यूएसए का दोस्तों जो वित्त मंत्रालय है, उसने दोस्तों सबसे पहला यूएस का बैंक नोट, करेंसी नोट जिसमें दो महिलाओं के सिग्नेचर आपको देखने को मिलेंगे, जो एक डॉलर और पांच डॉलर के नोट हैं दोस्तों, उसमें दो महिलाओं के सिग्नेचर देने की बात की है। एक है दोस्तों आपकी जेनेट और एक है आपकी लिन, दो मैडम हैं, इनके साइन यहां पर दोस्तों देखने को मिल रहे हैं। तो यूएसए ने दोस्तों पहला देश होगा जो दो महिलाओं के हस्ताक्षर वाला पहला बैंक नोट, मुद्रा नोट दोस्तों जिसने छापा है, ये बात ध्यान रखिएगा। तो जैनेट और लिन की यहां पर दोस्तों हम बात करेंगे। बहुत ही शानदार, आगे बढ़ते हैं साथियों। किस देश ने हाल ही में एक नया धूम्रपान विरोधी कानून पारित किया है और इस कानून के अकॉर्डिंग दोस्तों यहां पर यूथ्स को या आने वाली दोस्तों जनरेशन को, आने वाली जनरेशन को दोस्तों हम क्या नहीं करने देंगे, यहां पर धूम्रपान नहीं करने दिया जाएगा। क्या नहीं करने दिया जाएगा दोस्तों? धूम्रपान यहां पर नहीं करने दिया जाएगा। और ऐसा फ्यूचर जनरेशन के लिए लॉ पास करने वाली कंट्री बनी है न्यूजीलैंड। समझ में आ रही साथियों? तो न्यूजीलैंड पहला देश है दोस्तों जिसने नया धूम्रपान विरोधी कानून पारित किया है। फर्स्ट लॉ, वर्ल्ड का ये पहला लॉ है अपने आप में साथियों, जो स्मोकिंग को बैन कर रहा है फ्यूचर जनरेशन के लिए, जो आने वाली हमारी जनरेशन है उसके लिए दोस्तों बैन किया गया है यहाँ पर धूम्रपान को। तो यहाँ पर ऐसा करने वाला दोस्तों कौन है? न्यूजीलैंड है, ये बात ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं साथियों, अगला प्रश्न देखते हैं क्या है दोस्तों। यहां पर बात करेंगे जेरेमी फरार को। दोस्तों इनको विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी कि दोस्तों डब्ल्यू एच ओ का नया मुख्य वैज्ञानिक नियुक्त किया गया है। तो पहली बात तो आपको ये पता होना चाहिए, जेरेमी फरार को दोस्तों चीफ साइंटिस्ट बनाया गया है डब्ल्यू एच ओ का। तो इन्होंने किसका स्थान लिया है ये आपसे पूछ रहा है, किसको दोस्तों रिप्लेस करके ये आए हैं, क्या नाम है उनका, किसको रिप्लेस करके इनको लाया गया है। तो साथियों काफी फेमस नाम था सौम्या स्वामीनाथन, इनको रिप्लेस करके जेरेमी फरार को दोस्तों डब्ल्यू एच ओ का चीफ साइंटिस्ट बनाया गया है, इस बात को याद रखेंगे। तो मुख्य साइंटिस्ट किसको बनाया गया है? आपकी जेरेमी फरार को बनाया गया है। अगला प्रश्न साथियों आप लोगों का, जनवरी 2023 में आयोजित होने वाले गोल्डन ग्लोब अवार्ड्स में किस फिल्म को दो श्रेणियों में नामांकित किया गया है? साथियों गोल्डन ग्लोब अवार्ड्स में किस फिल्म को दो श्रेणियों में दोस्तों क्या किया गया है, नामांकित किया गया है? जनवरी 2023 में दोस्तों ये क्या हुए थे आपके आयोजित आपको देखने को मिले। तो साथियों याद रखिएगा, ये मूवी है आप लोगों की चंद्रमौली साहब की ट्रिपल आर, सबने देखी थी दोस्तों, काफी इंपॉर्टेंट, काफी अच्छी मूवी रही। ट्रिपल आर मूवी दोस्तों यहां पर देखने को मिलेगी, जहां पर साथियों गोल्डन ग्लोबल, ग्लोब, ग्लोब अवार्ड्स में दो श्रेणियों में ट्रिपल आर को क्या किया गया था, नामांकित किया गया था। अगला प्रश्न है साथियों आप लोगों का, which edition of the India Kazakhstan joint training exercise दोस्तों काजिंद 22 स्टार्ट्स एट उमरोई मेघालय। साथियों उमरोई मेघालय में, कहां पर? उमरोई मेघालय में इंडिया और कजाकिस्तान के बीच में, सबको जानकारी है इंडिया और कजाकिस्तान। तो यहां पर दोस्तों काज आया कजाकिस्तान से और आईएनडी यहां पर लाया गया दोस्तों भारत का, तो ये हो गई काजिंद। और ये दोस्तों ज्वाइंट ट्रेनिंग एक्सरसाइज है, तो इसका यहां पर कौन सा संस्करण दोस्तों देखने को मिल रहा है ये आपको बताना है। बताइए इसका दोस्तों कौन सा संस्करण आप लोगों को देखने को मिल रहा है। तो साथियों काजिंद का इस बार सिक्स्थ यानी कि छठवां संस्करण दोस्तों आप लोगों को देखने को मिल रहा है और ये कजाकिस्तान और इंडिया के बीच में होने वाली ज्वाइंट ट्रेनिंग एक्सरसाइज आप लोगों को देखने को मिलेगी। अगला प्रश्न दोस्तों आप लोगों का, फुटबॉल खिलाड़ी लियोनेल मेसी ने पुष्टि की है कि वह 18 दिसंबर को फीफा विश्व कप 2022 के फाइनल के बाद संन्यास ले लेंगे। तो साथियों वो किस देश से संबंध रखते हैं लियोनेल मेसी? तो दुनिया जानती है दोस्तों लियोनेल मेसी को। लियोनेल मेसी आपके आते हैं साथियों कहां से? अर्जेंटीना से, जिसकी राजधानी ब्यूनस आयर्स होती है, आप सबको पता होगा। भाई यहां पर अगर हम बात करेंगे लियोनेल मेसी की तो दोस्तों अर्जेंटीना के खिलाड़ी हैं, स्पेन के खिलाड़ी हैं क्या? अर्जेंटीना के खिलाड़ी हैं लियोनेल मेसी। बोलिएगा सही बोल रहा हूं, गलत तो नहीं बोल रहा? भाई अर्जेंटीना के खिलाड़ी है ना लियोनेल मेसी की बात अगर हम करते हैं तो याद रखिएगा। अगला प्रश्न साथियों, 2022 के लिए महिला टेनिस संघ यानी कि वुमेन्स टेनिस एसोसिएशन के player of the year award से किसको क्राउन किया गया है, नवाजा गया है 2022 के लिए? सब लोग दोस्तों आंसर करेंगे। यहां पर who was crowned women's tennis association player of the year award से, तो देखिए काफी चर्चा में ये नाम चल रहा है और इनका नाम है दोस्तों इगा स्वेटेक। मैंने आपको लास्ट क्लासेस में भी बताया था, इनकी कंट्री आप सब लोगों को पता होनी चाहिए दोस्तों, इनकी कंट्री आप लोगों की पोलैंड। तो ये पोलैंड से आपको आती हुई दिखेंगी, याद रखिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट नेम इगा। यहां पर स्वेटेक की बात करूंगा। सभी BPSC के स्टूडेंट से मैं कहना चाहूंगा और आप इस चीज को अपने साथियों के को भी इंतला कर दें, अभी इस समय आपको प्रीवियस करंट अफेयर्स पढ़नी है। कोई भी बच्चा जनवरी की करंट अफेयर्स ना पढ़े, ना पेपर में आपकी आएंगी, उम्मीद बिल्कुल भी नहीं आने की, और ना इस बार का बजट आपको, इकोनॉमिक सर्वे आपको पढ़ना है। याद रखिएगा दिसंबर तक का ही कंटेंट आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और सभी स्टूडेंट से मैं कहना चाहूंगा कि कोई भी कंटेंट, क्योंकि पेपर बन चुके हैं, ऑनलाइन पेपर होना नहीं है, पेपर को सेंटर पर पहुंचाना भी होता है, उसको बनाना भी होता है, तो इट विल टेक टाइम. तो पहले ही दोस्तों पेपर प्रिंट करवा दिए जाते हैं। तो ये ऑब्वियस बात है, Current Affairs जनवरी की एक बार को आ जाए बहुत बड़ी बात है, लेकिन वो भी नहीं आएगी। इसलिए अपना समय इस समय दोस्तों सिर्फ और सिर्फ प्रीवियस Current Affairs पर लगाइएगा, नई Current Affairs कोई नहीं पढ़ेंगे। 2022 पूरा पढ़ डालिएगा, जहां से भी जो मौका मिल रहा है उसको पढ़ने की कोशिश करें। नया ना इकोनॉमिक सर्वे पढ़ना, नया ना बजट पढ़ना, सिर्फ 2022 का इकोनॉमिक सर्वे और बजट आपको पढ़ना है। 2022 की ही Current Affairs आपको पढ़नी है। ये सारे स्टूडेंट्स को आप अपने बता दीजिएगा, समय बर्बाद नहीं करना कि आप कंटेंट पढ़ रहे हैं, आपको पेपर देना है अभी 12 तारीख को और आप जनवरी की Current Affairs को रेफर कर रहे हो और आप इकोनॉमिक सर्वे बजट पढ़ रहे हो। ये दोस्तों पेपर में इक्का दुक्का क्वेश्चन कोई फंस गया तो अलग बात है, लेकिन हमारा फोकस सिर्फ इस बात पे होना चाहिए कि 2022 ही हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, ये बात ध्यान रखें। समझ में आ रही है बात? तो इगा स्वेटेक दोस्तों आपकी कहां से आती है? पोलैंड से आती है, इस बात को याद रखिएगा। और पहली बार इनको अपने करियर में दोस्तों इस अवार्ड से नवाजा गया। अगला क्वेश्चन साथियों, हाल ही में किस राज्य ने प्रसिद्ध बेपोर उरु, एक नाव है दोस्तों, बोट है, उसके लिए जीआई टैग के लिए आवेदन किया है, ये आपको बताना है दोस्तों। तो यहां पर कौन सी स्टेट ने अप्लाई किया है जियोग्राफिकल इंडिकेशन टैग के लिए अपनी फेमस दोस्तों यहां पर बोट के लिए? तो ये दोस्तों आपकी केरल का यहां पर जीआई टैग आपकी बात की जा रही है। केरल की दोस्तों प्रसिद्ध बेपोर उरु नाव आपको देखने को मिलती है। It's very very important. चलिए आगे बढ़ते हैं साथियों। सरकार ने हाल ही में जो दोस्तों गमोचा होता है उसको जीआई टैग प्रदान किया है। तो दोस्तों गमोचा किस राज्य का उत्पाद आप लोगों को देखने को मिलेगा? बहुत ही शानदार प्रश्न है और अभी कुछ दिन पहले दोस्तों चर्चा में भी रहा था गमोचा आपका। दोस्तों ये है आपका असम का। तो असम का दोस्तों ये प्रोडक्ट है, राज्य उत्पाद है, इसको ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग देने के लिए ग्रांट करने की बात यहां पर की गई है, इस बात को याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों, कौन सा देश पहली बार नवंबर 2022 में इराक की जगह भारत को शीर्ष तेल आपूर्तिकर्ता के रूप में उभरा है? यानी कि भारत के दोस्तों इराक की जगह भारत के को शीर्ष तेल आपूर्तिकर्ता के रूप में उभरा है कौन सा देश? तो दोस्तों ये है आप लोगों का, कोई बताएगा साथियों कौन सा देश यहां पर आपको देखने को मिल रहा है? बिल्कुल सही बोला आपने दोस्तों, रशिया इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। रशिया दोस्तों आप लोगों को देखने को मिला। बात करेंगे निम्नलिखित में से किस शहर ने 2025 के बाद <coughs> <coughs> बनने वाले नए घरों के लिए सोलर पैनल अनिवार्य कर दिया है? दोस्तों किस शहर ने 2025 के बाद बनने वाले नए घरों के लिए सोलर पैनल अनिवार्य कर दिया है कि लाइट आपको लगानी है तो दोस्तों सोलर पैनल के माध्यम से ही आप लाइट लगाएंगे। तो दोस्तों कौन सा शहर है? दोस्तों यह है आपकी जापान की राजधानी टोक्यो। टोक्यो में ऐसा अनिवार्य कर दिया गया है कि 2025 के बाद जितने भी नए घर बनेंगे उसमें दोस्तों सोलर पैनल आपका क्या कर दिया गया है, अनिवार्य कर दिया गया है। इस बात को याद रखिएगा। अगला प्रश्न साथियों आप लोगों का है, संयुक्त राष्ट्र के सदस्य देशों ने हाल ही में निम्नलिखित में से किस देश को संयुक्त राष्ट्र महिला अधिकार समूह से हटा दिया है? दोस्तों यूनाइटेड नेशन मेंबर स्टेट्स ने रिमूव किया है कौन से देश को यूएन वुमेन्स राइट ग्रुप से रिसेंटली, ये आपको बताना है। दोस्तों ये अभी जो हटाया गया है ये ईरान को यहां पर हटाया गया है, याद रखिएगा, ठीक है। तो ईरान को संयुक्त राष्ट्र महिला समूह से दोस्तों हटा दिया गया, इस बात को याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन साथियों, भारत और नेपाल के बीच में दोस्तों आप सबको पता है एक संयुक्त प्रशिक्षण अभ्यास सूर्य किरण काफी फेमस है इंडिया और पाकिस्तान, इंडिया और नेपाल के बीच में दोस्तों आपका एक ट्रेनिंग आप लोगों को देखने को मिलेगी। दोस्तों ट्रेनिंग एक्सरसाइज है सूर्य किरण, तो इसका कौन सा संस्करण नेपाल आर्मी बैटल स्कूल दोस्तों नेपाल में शुरू हुआ, कौन सा संस्करण इसका आपको देखने को मिला है ये आपको बताना है। साथियों इसका संस्करण आपको देखने को मिला है सिक्सटीन्थ, सोलहवां संस्करण आप लोगों को दोस्तों देखने को मिला है, ये बात याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन साथियों आप लोगों का, टाटा स्टील लिमिटेड ने FIH hockey men's men's world cup, यानी कि दोस्तों यहां पर जो हमारे टाटा स्टील लिमिटेड है इसने एक एमओयू साइन किया है, मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया है हॉकी इंडिया के साथ। और क्यों किया है? To become an official partner of दोस्तों FIH hockey men's world cup 2023। <clears throat> तो आपको ये बताना है which of the following state will host FIH men's world cup 2023। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य है एफआईएच जो मेंस वर्ल्ड कप 2023 हो रहा है उसकी दोस्तों मेजबानी करेगा, ये आपको बताना है। तो यहां पर साथियों ऑब्वियस बात है जो राज्य इसकी मेजबानी करने जा रहा है वो है दोस्तों आपका उड़ीसा। बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसको पेपर में जरूर नोट कर लीजिएगा, काफी इंपॉर्टेंट आपको देखने को मिलेगा। अगला प्रश्न साथियों, भारत में विजय दिवस हर साल कब मनाया जाता है? तो आप सबको पता होगा साथियों 16 दिसंबर को हम विजय दिवस मनाते हैं। अगला क्वेश्चन साथियों, केंद्र सरकार ने प्रधानमंत्री कौशल को काम कार्यक्रम, कौशल को काम कार्यक्रम को का नाम बदलकर दोस्तों पीएम विकास योजना कर दिया है। तो दोस्तों आपसे पूछ रहा है विकास में एस का क्या मतलब है?
बताइए साथियों, प्रधानमंत्री दोस्तों कौशल को काम कार्यक्रम का नाम बदलकर पीएम विकास कर दिया है, तो आपको बताना है दोस्तों इसका क्या मतलब है। तो साथियों विकास, प्रधानमंत्री विकास की बात की जा रही है, तो दोस्तों इसका मतलब है प्रधानमंत्री, दोस्तों क्या बोलिएगा, नाम बदलकर प्रधानमंत्री विरासत का संवर्धन, क्या नाम कर दिया गया है? प्रधानमंत्री विरासत का संवर्धन दोस्तों नाम किया गया है, विरासत का संवर्धन इसका नाम किया गया है। तो यहां पर दोस्तों ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट है। विका क्या बोला दोस्तों, प्रधानमंत्री आप लोगों का विरासत का संवर्धन इसका नाम कर दिया गया है प्रधानमंत्री कौशल को कार्यक्रम का। ठीक है, याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है। अगला दोस्तों यहां पर दो भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव का आठवां संस्करण जनवरी 2023 में निम्नलिखित में से किस शहर में आयोजित किया जाएगा? तो ऑलरेडी दोस्तों ये क्वेश्चन एक बार बता चुका हूं आप लोगों को, क्या आंसर होगा दोस्तों? तो आपको पता ही है साथियों, ये भोपाल में आप लोगों का आयोजित करने की बात की जा रही है, याद रखें। साथियों 48वीं जीएसटी काउंसिल की मीटिंग जो हेल्ड हुई थी वो किस शहर में हुई थी? 48वीं जीएसटी काउंसिल समिति की मीटिंग कहां पे हुई थी? साथियों मीटिंग आपको देखने को मिली कहां पर? न्यू दिल्ली में। और आपको मैंने बता रखा है साथियों, जीएसटी काउंसिल की अगर हम बात करते हैं तो इसकी जो चेयरमैन है वो वर्तमान में कौन है दोस्तों? निर्मला सीतारमण है। जो भी दोस्तों हमारा केंद्रीय वित्त मंत्री होते हैं वो इसके जीएसटी काउंसिल के कौन होते हैं? चेयरमैन होते हैं, इस बात को याद रखेंगे। बाकी जीएसटी काउंसिल के बारे में आप जानते हैं साथियों, इसमें दो तरीके की वोटिंग राइट्स होते हैं, एक सेंट्रल के वोटिंग राइट्स होते हैं और स्टेट के वोटिंग राइट्स होते हैं। सेंट्रल के पास एक बटा तीन वोटिंग राइट्स हैं, स्टेट के पास दो बटा तीन वोटिंग राइट्स हैं। कोई भी परिवर्तन आपको जीएसटी संबंधी चीजों में करना है तो पिछहत्तर परसेंट यस होनी चाहिए, तभी दोस्तों वो रिकमेंडेशन आपकी आगे बढ़ती है। ये मैंने कई बार आपको जीएसटी काउंसिल के बारे में बता रखा है। साथियों बात करेंगे इंपॉर्टेंट विदेश मंत्री हमारे जो हैं external affairs minister S Jaishankar ने दोस्तों किस अवधि के दौरान, किस अवधि के लिए संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में गैर स्थायी सदस्यता के लिए भारत की उम्मीदवारी की घोषणा की? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है साथियों। एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर के द्वारा साथियों अनाउंस किया गया है candidature of India for non permanent membership at the UNSC for the term, तो आप लोगों को बताना है साथियों। ये आपकी 2028-29 के लिए यहां पर बात की जा रही है। किसके लिए? 2028-29 वाले ईयर के लिए बात की जा रही है। और आपको बताइए साथियों, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क में है। इसमें दोस्तों टोटल 15 सदस्य आपके होते हैं, सबको जानकारी होगी, जिसमें से 10 सदस्य दोस्तों आपके नॉन परमानेंट हैं और 5 सदस्य आपके दोस्तों परमानेंट होते हैं, सबको जानकारी होगी। तो यूएनएससी दोस्तों आप लोगों का, आप लोगों को यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल दोस्तों इसका हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क में आप लोगों को देखने को मिलेगा। अगला प्रश्न है साथियों आप लोगों का, एनएचपीसी लिमिटेड यानी कि national hydroelectric power corporation limited के दोस्तों आपके प्रबंध निदेशक, अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? साथियों एनएचपीसी लिमिटेड के जो सीएमडी अपॉइंट किए गए हैं इनका नाम है साथियों राजीव कुमार बिश्नोई साहब। राजीव कुमार बिश्नोई साहब को दोस्तों यहां पर देखने को मिल रहा है, इस बात को याद रखिएगा। अगला प्रश्न साथियों आप लोगों का, निम्नलिखित में से किसे हार्वर्ड विश्वविद्यालय की पहली अश्वेत महिला अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? दोस्तों हार्वर्ड विश्वविद्यालय की पहली अश्वेत महिला अध्यक्ष नियुक्त किया गया है, वो किया गया है डॉक्टर क्लोडाइन गे को। दोस्तों डॉक्टर क्लोडाइन गे को सबसे पहली ब्लैक वुमेन प्रेसिडेंट बनाया गया है दोस्तों हार्वर्ड यूनिवर्सिटी का। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। अगला प्रश्न साथियों आप लोगों का, भारतीय मूल के लियो वराडकर को किस देश के प्रधानमंत्री के रूप में फिर से चुना गया है? साथियों इंडियन ओरिजिन लियो यहां पर वराडकर को किस देश के प्रधानमंत्री के रूप में फिर से चुना गया है? साथियों याद रखिएगा इंडियन ओरिजिन लियो वराडकर को दोस्तों आयरलैंड के प्रधानमंत्री के रूप में चुना गया है, याद रखेंगे। और आयरलैंड की दोस्तों राजधानी सबको पता ही है दोस्तों क्या होती है, डबलिन आपकी आयरलैंड की राजधानी आपको देखने को मिलेगी। अगला प्रश्न है साथियों, माइनॉरिटी राइट्स डे, अल्पसंख्यकों का अधिकार दिवस दोस्तों कब मनाया जाता है, किस दिन मनाया जाता है? साथियों अल्पसंख्यकों का यहाँ पर जो अधिकार दिवस है वो 18 दिसंबर को मनाया जाता है। और आप सबको पता होगा भारत में अल्पसंख्यकों के लिए साथियों हमारे संविधान के दोस्तों आर्टिकल 29 और 30 में हम कल्चरल और एजुकेशनल राइट्स की बात करते हैं माइनॉरिटीज की, आप सबको पता होगा। सांस्कृतिक और शैक्षिक अधिकारों की बात करते हैं आर्टिकल 29 और आर्टिकल 30 में, ये बात ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न साथियों, भारत जनवरी 2023 में जाफना जिले के कांकेसथुराई बंदरगाह और पांडिचेरी में कराईकल बंदरगाहों के बीच एक यात्री नौका सेवा शुरू करेगा। तो आपको बताना है साथियों, ये जाफना जिले का जो कांकेसथुराई बंदरगाह है ये किस देश में स्थित है? साथियों याद रखिएगा, अगर हम कांकेसथुराई बंदरगाह की बात करेंगे तो ये साथियों आप लोगों को श्रीलंका में देखने को मिलेगा। कहां पर? श्रीलंका में देखने को मिलेगा दोस्तों। जाफना जिला काफी फेमस है, मैंने जीएस बूस्टर सीरीज में आपको क्वेश्चन भी करवाया था जाफना के ऊपर, अगर आपको याद आ रहा हो कि जाफना कहां पर है दोस्तों, तो श्रीलंका में आपको देखने को मिलेगा। इसके अलावा साथियों पुरुषों की श्रेणी में 2022 के लिए अंतरराष्ट्रीय टेनिस महासंघ इंटरनेशनल टेनिस फेडरेशन विश्व चैंपियन का ताज किससे पहनाया गया, ये आपको बताना है। साथियों आप सबको पता है ये ताज पहनाया गया किसको? राफेल नडाल को। किसको साथियों? राफेल नडाल को ये ताज पहनाया गया, आईटीएफ विश्व चैंपियनशिप का ताज पहनाया गया पुरुषों की श्रेणी में 2022 में, इस बात को याद रखिए।
अगला प्रश्न साथियों यह है, अर्जेंटीना ने किस देश को हराकर तीसरी बार फीफा विश्व कप 2022 का खिताब जीता? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो साथियों इस बार फीफा वर्ल्ड कप 2022 का खिताब जो जीता, किसको हराकर जीता दोस्तों? फ्रांस को हराकर जीता गया था, आप सब लोग जानते हैं, ये बात ध्यान रखिएगा। <clears throat> क्लियर है बात सब लोगों को? जल्दी से बताइएगा। आगे बढ़ते हैं साथियों, अरबी भाषा दिवस हर साल किस दिन मनाया जाता है? दोस्तों आपका अरेबिक लैंग्वेज डे हर साल कब मनाया जाता है? जरा आंसर करेंगे साथियों। याद रखिएगा ये मनाया जाता है 18 दिसंबर को। कब? 18 दिसंबर को दोस्तों आपका मनाया जाता है। अगला प्रश्न साथियों, गोवा लिबरेशन डे ये आपका हर साल किस दिन मनाया जाता है? दोस्तों गोवा मुक्ति दिवस हर साल कब मनाया जाता है? तो गोवा मुक्ति दिवस दोस्तों हर साल मनाया जाता है 19 दिसंबर को। गोवा को जब आपका लिबरेशन मिला दोस्तों, गोवा जब आजाद हुआ तब की बात की जा रही है। अगला प्रश्न साथियों, किस राज्य सरकार ने एक उच्च स्तरीय टास्क फोर्स का गठन किया है जो ऑनलाइन गैम्बलिंग और गेमिंग को विनियमित करने के बारे में सिफारिश करेगी? तो यहाँ पे कौन सी स्टेट गवर्नमेंट है जिसने कॉन्स्टिट्यूट किया दोस्तों एक हाई लेवल टास्क फोर्स जो क्या करेगी, रिकमेंडेशन देगी दोस्तों रेगुलेट करने के लिए online gambling and gaming. Online gambling और गेमिंग को रेगुलेट करने के लिए कौन सी स्टेट गवर्नमेंट ने दोस्तों यहाँ पर हाई लेवल टास्क फोर्स बनाई है? तो बहुत ही शानदार प्रश्न है साथियों, मध्य प्रदेश दोस्तों ऐसा करने वाला आपको देखने को मिला। मध्य प्रदेश ने दोस्तों ऐसा किया है, इस बात को याद रखिएगा। क्लियर? आगे बढ़ते हैं साथियों, हाल ही में लॉस वेगास को हराकर मिसेस वर्ल्ड 2022 का खिताब किसने जीता है? दोस्तों मिसेस वर्ल्ड 2022 का खिताब किसने जीता है? और यहां पर दोस्तों हराया गया किसको? लॉस वेगास को। तो यहां पर दोस्तों खिताब जीता गया सरगम कौशल के द्वारा। किसके द्वारा? सरगम कौशल के द्वारा दोस्तों ये खिताब जीता गया, याद रखिएगा। निम्नलिखित में से किस टीम ने प्रो कबड्डी लीग के नवे सीजन का खिताब जीता है? Which of the following team has won nine season of the Pro Kabaddi League title 2022? दोस्तों ये प्रो कबड्डी टाइटल को जीतने वाले जो टीम है वो आप सब लोग जानते हैं, काफी फेमस टीम है दोस्तों, जयपुर पिंक पैंथर्स। ठीक है, जयपुर पिंक पैंथर्स के द्वारा प्रो कबड्डी लीग टाइटल दोस्तों आपका 2022 क्या किया गया, जीता गया था। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है, आपके पब्लिक सर्विस कमीशन को ध्यान में रख के प्रो कबड्डी लीग का क्वेश्चन पेपर में पूछा बहुत जा रहा है आजकल। आगे बढ़ते हैं साथियों, अगला प्रश्न, सरकार ने हाल ही में देश भर में दोस्तों 21 ग्रीनफील्ड हाईवे हवाई अड्डों की स्थापना के लिए जो सैद्धांतिक मंजूरी दी है, तो दोस्तों government has accorded in principle approval for the setting up of how many greenfield. तो क्वेश्चन का आंसर ऑलरेडी आपको मिल ही गया है। वैसे इंग्लिश में दोस्तों यहाँ पे पूछा गया था कितने ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट्स को यहाँ पर क्या मिला है, इन प्रिंसिपल अप्रूवल मिला है, ठीक है, सैद्धांतिक मंजूरी मिली। तो 21 दोस्तों आपके यहाँ पर ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट्स हम बनाने की बात कर रहे हैं, हिंदी में आंसर दे दिया गया। चलिए आगे बढ़ते हैं साथियों, ब्रिस्बेन 2032 ओलंपिक और पैरा ओलंपिक खेलों के सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? साथियों ब्रिस्बेन में 2032 ओलंपिक और पैरालंपिक्स गेम्स में दोस्तों यहां पर अपॉइंट किसको किया गया है? सीईओ को। किसको अपॉइंट किया गया ये आपको बताना है। Brisbane 2032 Olympics and Paralympic games दिसंबर 2022 का दोस्तों ये अपॉइंटमेंट है। किसका नाम दोस्तों यहां पर सामने आएगा? आंसर करें। बिल्कुल सही बोला दोस्तों, सिंडी हुक का नाम यहां पर सामने आएगा। बहुत सही आंसर किया दोस्तों, वर्षा त्यागी, कविता सिंह, नीरज, गीतांजलि, बिल्कुल सही आंसर आपने किया है। सिंडी हुक को यहां पर लाया जाएगा। साथियों आगे बढ़ेंगे। करीम बेंजेमा ने फीफा विश्व कप 2022 समाप्त होने के बाद अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल से संन्यास की घोषणा की है। तो दोस्तों किस देश से इनका संबंध है? यहां पर हम बात करेंगे करीम बेंजेमा। दोस्तों याद रखिएगा इनका संबंध आपको देखने को मिलेगा दोस्तों किससे? <clears throat> फ्रांस से। कहां से संबंध है दोस्तों? फ्रांस से इनका संबंध आपको देखने को मिलेगा। अगेन एक और इंपॉर्टेंट नाम रेहा, रेहान अहमद। दोस्तों Rehan Ahmed has become the youngest men's test cricketer to take a 5 wicket haul on debut. Rehan Ahmed is from which country? दोस्तों रेहान अहमद पर्दा पदार्पण जो होते हैं दोस्तों आप लोगों के डेब्यूज होते हैं आपके, तो 5 विकेट लेने वाले सबसे कम उम्र के पुरुष टेस्ट क्रिकेटर बन गए हैं। रेहान अहमद किस देश से दोस्तों संबंध रखते हैं? बिल्कुल सही बोल रहे हैं दोस्तों, इंग्लैंड से इनका संबंध है, ये बात याद रखिएगा। अगला प्रश्न साथियों आपकी फिट एट एनी एज किताब के लेखक कौन है, ये आपको बताना है। फिट एट एनी एज किताब के लेखक का नाम क्या है? तो दोस्तों याद रखिएगा ये है PV Iyer. Very important name, fit at age किताब का नाम याद रखिएगा। अगला प्रश्न साथियों आप लोगों का, राज्यसभा के सभापति जगदीप धनखड़, क्योंकि दोस्तों ये वाइस प्रेसिडेंट है, भारत के उपराष्ट्रपति हैं और भारत का उपराष्ट्रपति एक्स ऑफिशियो दोस्तों अपने पद के अनुसार राज्यसभा का क्या होता है, चेयरमैन आप लोगों को देखने को मिलता है। तो साथियों राज्यसभा चेयरमैन जगदीप धनखड़ ने नॉमिनेट किए हैं two people to the panel of vice press vice chairman in the upper house. What are the name of these two people? Rajya Sabha के दोस्तों सभापति जी के द्वारा उच्च सदन में उपाध्यक्षों के पैनल में दो लोगों को नामित किया गया, यानी कि वाइस चेयरमैन के लिए। तो आपको बताना है इन दो लोगों के नाम क्या है। तो देखिए इसमें एक नाम बहुत इंपॉर्टेंट है पीटी उषा का। तो पीटी उषा जी और दोस्तों विजय साई रेड्डी, यहां पर ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट है। इनको दोस्तों दोनों को वाइस चेयरमैन का जो अपर हाउस में पैनल है हमारे राज्यसभा में, उसमें दोस्तों इनको लाया गया है, इस बात को याद रखिएगा। अगला प्रश्न साथियों आप लोगों का है, किस देश ने फरवरी 2023 में अगले फुटबॉल क्लब विश्व कप की मेजबानी करेगा? Which of the following country will host the next football club world cup in February 2023?
बताइए साथियों <clears throat> यहां पर कौन मेजबानी करेगा? दोस्तों ये मेजबानी कराई जाएगी किसके द्वारा दोस्तों? मोरक्को के द्वारा ये आपकी मेजबानी आपको देखने को मिलेगी। वेरी गुड, किसके द्वारा दोस्तों? मोरक्को के द्वारा आपको देखने को मिलेगी। अगला प्रश्न साथियों, कौन सी राज्य सरकार ने 24 दिसंबर से बेकल इंटरनेशनल बीच फेस्टिवल की मेजबानी करने की बात की है? दोस्तों which state government host the Bekal international beach festival from 24 December? दोस्तों ये जो फेस्टिवल आप देख रहे हैं ये आपको दोस्तों देखने को मिलेगा कहां पर? केरल में। कहां पर साथियों? केरल में इस ऐसे फेस्टिवल की बात की गई है जहां पर बेकल इंटरनेशनल बीच फेस्टिवल की बात दोस्तों की जा रही है। अगला क्वेश्चन, रविंद्रनाथ टैगोर साहित्य पुरस्कार 2021-2022 किसने जीता है? इनका नाम दोस्तों आप लोगों को बताना है। बताइए साथियों किसने जीता है? वेरी इंपॉर्टेंट नेम साथियों। रविंद्रनाथ टैगोर लिटरेसी प्राइज 2021-22 यहां पर जीता गया है सुदीप सेन और शोभना कुमार के द्वारा। सुदीप सेन और शोभना कुमार के द्वारा इस पुरस्कार को जीता गया रविंद्रनाथ टैगोर लिटरेसी प्राइज को। आगे बढ़ते हैं साथियों, the Indian navy at the rate 75, यहां पर दोस्तों किसकी बात करें? The Indian navy at the rate 75 reminiscing the voyage नामक पुस्तक के वॉइस नामक पुस्तक के लेखक कौन है? साथियों इस किताब को लिखा है अरित्रा बनर्जी के द्वारा, ठीक है। The Indian navy at the rate 75, इससे आप किताब को याद रखना तो याद रहेंगी आपको किताबें। तो अमृता अरित्रा बनर्जी के द्वारा दोस्तों इस किताब को लिखा गया, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है साथियों, राष्ट्रीय किसान दिवस आपका हर साल कब मनाया जाता है? साथियों राष्ट्रीय किसान दिवस आपका मनाया जाता है 23 दिसंबर को, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, फोर्ब्स की दुनिया में सबसे ज्यादा कमाई <clears throat> करने वाली महिला एथलीटों की जो वार्षिक सूची आई उसमें शीर्ष 25 में एकमात्र खिलाड़ी कौन है दोस्तों? आपको यह बताना है, फोर्ब्स की दुनिया में सबसे ज्यादा कमाई करने वाली महिला एथलीटों की वार्षिक सूची में शीर्ष 25 में एकमात्र खिलाड़ी का नाम क्या है, यह आपको बताना है। साथियों ये खिलाड़ी का नाम है आपका कौन? वेरी इंपॉर्टेंट दोस्तों, पीवी सिंधु। कौन है? पीवी सिंधु की यहां पर दोस्तों हम बात करेंगे, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन, पूमा इंडिया के नए ब्रांड एम्बेसडर किसको बनाया गया है? साथियों पूमा इंडिया का नया ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है अनुष्का शर्मा को। किसको? अनुष्का शर्मा को। अगला प्रश्न है, सितवेनी राबुका दोस्तों किस देश का नया प्रधानमंत्री चुना गया है? सितवेनी राबुका को किस देश का नया प्रधानमंत्री चुना गया है? तो दोस्तों फिजी का नया प्रधानमंत्री चुना गया है। फिजी की राजधानी क्या होती है दोस्तों? सुवा फिजी की राजधानी आपको देखने को मिलेगी। ऑल द लाइफ्स दोस्तों वी नेवर लिव्ड, ये एक उपन्यास है all the lives we never lived. इस उपन्यास के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार 2022 किसने जीता?
All the lives we never lived, हर जीवन हम नहीं जीते हैं उपन्यास के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार किसे मिला है दोस्तों? काफी फेमस पर्सनैलिटी हैं, आप सब लोग जानते ही हैं, Anuradha Roy. Very important name, Arundhati Roy नहीं दोस्तों, अनुराधा रॉय का नाम याद रखिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट नेम, जिनको दोस्तों all the life we never lived उपन्यास के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार 2022 से नवाजा गया। अगला प्रश्न साथियों, हॉकी इंडिया द्वारा एफआईएच उड़ीसा हॉकी पुरुष विश्व कप 2023 के लिए भारतीय पुरुष हॉकी टीम के कप्तान के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों आप लोगों का। तो यहां पर भारतीय पुरुष हॉकी टीम के दोस्तों कप्तान के रूप में जो नियुक्त किया गया है वो किया गया है हरमनप्रीत सिंह को। किसको दोस्तों? हरमनप्रीत सिंह को अपॉइंट किया गया है। अगला प्रश्न है आप लोगों का, राष्ट्रीय उपभोक्ता अधिकार दिवस हर साल दोस्तों कब मनाया जाता है? दोस्तों नेशनल कंज्यूमर राइट्स यानी कि उपभोक्ताओं के अधिकार के दिवस दोस्तों आपके 24 दिसंबर को ये मनाया जाता है, सबको पता होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, रेलवे किस पहल के तहत 1000 छोटे लेकिन महत्वपूर्ण स्टेशनों का आधुनिकीकरण करने की योजना बना रहा है? दोस्तों भारत में रेलवे 1000 स्मॉल स्टेशन लेकिन छोटे हैं लेकिन इंपॉर्टेंट स्टेशन हैं, उनके तहत दोस्तों उनके मॉडर्नाइजेशन के लिए यहां पर प्लानिंग कर रहा है। तो याद रखिएगा ये स्टेशन है, ये ये जो योजना है ये है अमृत भारत स्टेशन योजना। कौन सी है साथियों? अमृत भारत स्टेशन योजना के तहत ये पेशकश की जा रही है। आगे बढ़ते हैं साथियों, पूर्व राष्ट्रपति अब्दुल्ला यामीन को मनी लॉन्ड्रिंग और रिश्वतखोरी का दोषी पाए जाने के बाद 11 साल की जेल की सजा सुनाई गई है। आपको बताना है अब्दुल्ला यामीन किस देश के राष्ट्रपति थे दोस्तों? अब्दुल्ला यामीन किस देश के राष्ट्रपति थे जिन पर दोस्तों करप्शन के रिश्वतखोरी का चार्ज लगाया है और 11 साल की यहां पर दोस्तों जेल ये काटेंगे, आपको नाम बताना है। साथियों ये है आपका मालदीव। मालदीव के दोस्तों ये कौन रहे हैं? राष्ट्रपति रहे हैं, इस बात को याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है साथियों, पुष्प कमल दहल प्रचंड को किस देश का नया प्रधानमंत्री? अभी मैंने आपको बताया था, बहुत इंपॉर्टेंट नाम है दोस्तों, नेपाल। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है पेपर के हिसाब से, सारे राष्ट्रपति प्रधानमंत्री हमारे लिए स्वतः ही इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, इस बात को याद रखिएगा। अगला प्रश्न है साथियों आप लोगों का, पहला वायु अभ्यास फर्स्ट एयर एक्सरसाइज वीर गार्जियन तेईस सोलह से 26 जनवरी तक किन दो देशों के बीच में आयोजित की जाएगी दोस्तों, या की चुकी है, अब तो जनवरी बीत चुका है। तो बताइए दोस्तों वीर जो गार्जियन है ये किस किस देश के बीच में आयोजित करने की बात की गई थी? तो याद रखिएगा दोस्तों इंडिया और जापान, भारत और जापान के बीच में आपकी वीर गार्जियन 2023 एयर एक्सरसाइज दोस्तों, ये पहली बार एयर एक्सरसाइज आपको देखने को मिली है इंडिया और जापान के बीच में। साथियों गुड गवर्नेंस डे आपका किस दिन मनाया जाता है, जरा आंसर करें। तो साथियों पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी के जन्म दिवस पर, उनकी बर्थ एनिवर्सरी पर हर साल 25 दिसंबर को दोस्तों गुड गवर्नेंस डे मनाया जाता है। इस बात को ध्यान रखिएगा, सुशासन दिवस इसको बोलते हैं कि अच्छा शासन की बात यहां पर की जाती है। अगला प्रश्न साथियों, कौन सी राज्य सरकार पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी की विशाल प्रतिमा और उनके भव्य स्मारक के हिस्से के रूप में एक शोध केंद्र का निर्माण करने जा रही है? दोस्तों यहां पर कौन सी स्टेट, स्टेट गवर्नमेंट बिल्ड करेगी एक huge statue of prime minister Atal Bihari Vajpayee and research centre as a part of his grand memorial? दोस्तों बिल्कुल सही बोला आपने दोस्तों, मध्य प्रदेश इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, लोसार महोत्सव निम्नलिखित में से किस राज्य व केंद्र शासित प्रदेश में मनाया जाता है? <clears throat> देखिए साथियों, लोसार की बात करेंगे तो लद्दाख का ये फेमस आपका फेस्टिवल आप लोगों को देखने को मिलेगा। बात क्लियर है? आगे बढ़ते हैं साथियों, अगला प्रश्न आप लोगों का <coughs> जी, हाल ही में दोस्तों धर्मदम भारत का पहला पूर्ण पुस्तकालय निर्वाचन क्षेत्र बन गया है। दोस्तों आपको बताना है धर्मधाम जो है वो किस राज्य का शहर आपको देखने को मिलेगा। साथियों धर्मधाम जो है ये आपको शहर देखने को मिलेगा केरल का, ठीक है, केरल का शहर आपको देखने को मिलेगा, इस बात को याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, केंद्रीय युवा मामले और खेल मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर ने निम्नलिखित में से किस राज्य में खेल विज्ञान केंद्र का उद्घाटन किया है? साथियों स्पोर्ट्स साइंस सेंटर जो उद्घाटन किया गया है ये किया गया है साथियों कर्नाटक में। कहां पर दोस्तों? कर्नाटक में इसका उद्घाटन किया गया, याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन दोस्तों, रेलवे बोर्ड के नए चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर और चेयरमैन कौन बनाए गए हैं? आपको पता होगा साथियों, अब रेलवे बोर्ड कार्य करता है और रेलवे बोर्ड के नए सीईओ और दोस्तों आपके चेयरमैन कौन बनाए गए हैं, इनका नाम आपको बताना है। साथियों ये हैं आपके अनिल कुमार लाहौटी साहब। अनिल कुमार लाहौटी साहब को दोस्तों चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर और चेयरमैन बनाया गया है रेलवे बोर्ड का। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न आप सब लोगों के लिए आपको देखने को मिल रहा है। आगे बढ़ते हैं साथियों, एकलव्य पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है वर्ष 2022 के लिए? साथियों ये पुरस्कार यहां पर साइकिलिस्ट हैं आपकी स्वास्ति सिंह, इनको दोस्तों दिया गया है एकलव्य पुरस्कार, ये बात ध्यान रखिएगा। अरे बोलिए, बात समझ में आई? भारत में यंग स्पोर्ट्स टैलेंट्स जो हैं, जो युवा बच्चे हैं, उनको दोस्तों मोटिवेट करने के लिए, उनको एनकरेज करने के लिए ये आपका पुरस्कार दिया जाता है।
साथियों यहां पर सबसे पहला क्वेश्चन याद रखेंगे, श्री शैलम मंदिर परिसर कहां पर है? तो याद रखिए दोस्तों आंध्र प्रदेश में है, ठीक है। अब यहां पर श्री शैलम मंदिर का विकास परियोजना का उद्घाटन किसने किया ये आपको बताना है। तो दोस्तों भारत की राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी के द्वारा इसका उद्घाटन किया गया था। तो ये ध्यान देने योग्य बात है, श्री शैलम मंदिर परिसर कहां पर है? That is in दोस्तों आंध्र प्रदेश में आप लोगों को देखने को मिलेगा। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, हाल ही में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने निम्नलिखित में किस देश में नए वाणिज्य दूतावास खोलने को मंजूरी दी है? Recently the Union Cabinet has approved the opening of new consulates in which of the following countries? दोस्तों कहां पर हमारे नए दूतावास नए दूतावास खोलने की बात की जा रही है, आंसर करें। <coughs> तो साथियों यहां पर <coughs> मालदीव का नाम याद रखना, मालदीव कहीं और तो नहीं आ रहा, नहीं आ रहा, लिथुआनिया, तो फिर दोस्तों ऑप्शन नंबर एक आपका सही हो जाएगा। मालदीव और दोस्तों लिथुआनिया में आप लोगों का न्यू कॉन्सुलेट आपको दोस्तों खोले जाने की बात की जा रही है, ठीक है। मालदीव और लिथुआनिया में ये बात ध्यान रखें। अगला क्वेश्चन है साथियों, National Highways Authority of India NHAI आप जानते ही हैं, भारत में दोस्तों नेशनल हाईवे के बारे में भी आप जानते हैं। तो इसमें आपको बताना है दोस्तों किसे नियुक्त किया गया है राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण के अध्यक्ष के रूप में। तो साथियों यहां पर नियुक्त किया गया है आप सबके संतोष कुमार यादव को। अच्छा दूसरी चीज याद रखें, रोड से मुझे याद आया, कुछ प्रोजेक्ट्स हैं जैसे दोस्तों आपका गोल्डन क्वाड्रिलेटरल स्वर्णिम चतुर्भुज, इसको जरूर याद रखें। एक आपका साथियों नॉर्थ साउथ कॉरिडोर है, है ना, जो आपका कहां से कहां तक जाता है, ये आपका जाता है श्रीनगर से कन्याकुमारी तक, ये आपको पता होना चाहिए। एक दोस्तों आपका ईस्ट वेस्ट है जो आपके दोस्तों असम के सिलचर से लेकर दोस्तों गुजरात तक आपको देखने को मिलेगा। याद रख लेना, इनको काफी इंपॉर्टेंट है, ये तीन प्रोजेक्ट काफी इंपॉर्टेंट है, पेपर में बार बार पूछे गए हैं इसलिए बता दिया। आगे बढ़ते हैं साथियों, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य है दोस्तों लोकायुक्त विधेयक पारित करने वाला देश का पहला राज्य बन गया है? <coughs> दोस्तों महाराष्ट्र आपका पहला स्टेट है दोस्तों, कौन सा? महाराष्ट्र आपका दोस्तों पहला स्टेट है जो लोकायुक्त विधेयक पारित करने वाला देश का पहला राज्य बन गया है, ये बात ध्यान रखिएगा। महाराष्ट्र की असेंबली के द्वारा, महाराष्ट्र की दोस्तों विधानसभा के द्वारा लोकायुक्त बिल 2022 आपका पास कर दिया गया है दोस्तों, ये बात ध्यान रखिएगा। अरे बोलिए, बात समझ में समझ में आई? इसका मतलब क्या है दोस्तों, अब एंटी करप्शन जो अमरसम होते हैं, लोकपाल होते हैं, अगर कोई भ्रष्टाचार का काम कर रहा है तो इसके मुख्यमंत्री हैं या इनके दोस्तों मंत्री परिषद हैं, ये सब इसके दायरे में आपको आते हुए दिखेंगे। अच्छा, राज्य में लोकायुक्त होता है और पूरे देश में आपको पता ही है लोकपाल होता है, जिसका विरोध दोस्तों अन्ना हजारे कर रहे थे, आपको पता होगा अन्ना हजारे लोकपाल को लाने की बात कर रहे थे, ये बात याद रखिए। दोस्तों निम्नलिखित में से किस कंपनी ने असम के बक्सा जिले में बिजली उत्सव का आयोजन किया है, यह आपको बताना है साथियों। तो यहां पर दोस्तों ये आयोजन किया गया है आरईसी लिमिटेड के द्वारा। किसके द्वारा? आरईसी लिमिटेड के द्वारा।
दोस्तों कार्यवाहक केंद्रीय सतर्कता आयोग के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? Acting central vigilance commission. दोस्तों सीवीसी आपको पता होगा करप्शन को प्रिवेंट करने के लिए ये एक वैधानिक संस्थान है, स्टैच्यूटरी बॉडी है। इसको दोस्तों एक्ट से लाया गया था, अधिनियम के थ्रू लाया गया था, आप सबको पता होगा। और सीवीसी के अभी वर्तमान में जो एक्टिंग दोस्तों कमिश्नर बताए जा रहे हैं आप लोगों को, वो हैं प्रवीण कुमार श्रीवास्तव। प्रवीण के श्रीवास्तव दोस्तों आपको देखने को मिलेंगे, एक्टिंग सीवीसी के रूप में आप इन्हें देखेंगे। अगला प्रश्न साथियों ये है, ICC emerging men's player cricketer of the year 2022 पुरस्कारों के लिए नामांकित किसको किया गया है, ये आपको बताना है साथियों। तो यहां पर <clears throat> दोस्तों ICC emerging men's player cricketer of the year 2022 awards में नॉमिनी जो रखे गए हैं आईसीसी के लिए, ये हैं दोस्तों आपके अर्शदीप सिंह। अर्शदीप सिंह को दोस्तों यहां पर लाया गया है, इस बात को याद रखिएगा, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आगे बढ़ते हैं साथियों, fox in the road, fox in the road my days at RBI and beyond, इस किताब के दोस्तों लेखक आपसे पूछ रहे हैं, इस किताब के लेखक कौन है? साथियों इस किताब के लेखक हैं सी रंगराजन साहब। भारत के इतिहास में काफी कमेटीज दोस्तों इन्होंने लीड की हैं और इन समितियों को लीड करके लीडरशिप को यहाँ पर कैरी करते हुए इन्होंने अपनी रिपोर्ट्स दी हैं। दोस्तों इस वीडियो को सब लोग लाइक भी कर दीजिएगा, जो स्टूडेंट इस क्लास को एक्सेस कर रहे हैं एटलीस्ट इस वीडियो को लाइक कर दें, सो that दोस्तों सभी यहाँ पर स्टूडेंट्स अच्छे तरीके से वीडियो को लाइक करना ना भूला करें। आगे बढ़ते हैं साथियों, निम्नलिखित में से किस देश में भारत सहायता प्राप्त, भारत सहायता प्राप्त 720 मेगावाट दोस्तों मंग देशु जल विद्युत परियोजना to Druk green power corporation को सौंपी गई है? दोस्तों यहां पर इंडिया के द्वारा असिस्टेड 720 मेगावाट की मंग देचू हाइड्रोइलेक्ट्रिक पावर प्रोजेक्ट ये हैंडेड किया गया है डीजीपीसी को, कौन सी कंट्री में, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। दोस्तों ये जो प्रोजेक्ट हैंडओवर किया गया है ये भूटान को, ठीक है, भूटान के वो सौंपा गया है दोस्तों, याद रखिएगा। कौन सी फॉलोइंग कंट्री में, तो दोस्तों भूटान में ये आपको देखने को मिलता है, इस बात को याद रखिएगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, नई दिल्ली में बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स का मोबाइल ऐप प्रहरी किसने लॉन्च किया है? तो सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि जो प्रहरी ऐप है ये किसका है, तो ये दोस्तों बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स का ऐप आपको देखने को मिलेगा। इसको किसने लॉन्च किया है? <clears throat> तो दोस्तों याद रखिएगा अमित शाह जी के द्वारा इसको लॉन्च किया गया था, याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, सबसे बड़ा largest open air theatre festival दोस्तों आपका किस राज्य में शुरू हुआ है, इसके बारे में आपको बताना है, जिसको दोस्तों धनु यात्रा के रूप में जानते हैं। ये सब लोग आंसर करें, मैं उम्मीद करता हूं नाम से समझ में आ गया होगा। दोस्तों धनु यात्रा जो है ये आपकी उड़ीसा के लिए फेमस यात्रा आप लोगों को देखने को मिलेगी।
अगला प्रश्न साथियों, बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना ने ढाका में पहली मेट्रो रेल को डियाबरी और अगरगांव स्टेशन के बीच अपनी पहली यात्रा के लिए हरी झंडी दिखाई। दोस्तों यह मेट्रो रेल निम्नलिखित में से किस देश की वित्तीय और तकनीकी सहायता से बनाई गई है? दोस्तों बांग्लादेश में जो भी मेट्रो आप देख पा रहे हैं तो ये साथियों किस देश की फाइनेंशियल और टेक्निकल हेल्प के द्वारा, असिस्टेंस के द्वारा बनाई गई है साथियों? तो यहां पर इनको हेल्प की गई है जापान की तरफ से। किसकी तरफ से साथियों? जापान की तरफ से हेल्प इनको देखने को मिल रही है बांग्लादेश को। आगे बढ़ते हैं साथियों, किस राज्य की पुलिस को निजात अभियान के लिए, किसके लिए निजात अभियान के लिए दोस्तों international association chief of police 2022 का पुरस्कार मिला है? International association of chief of police यानी कि आईएसीपी 2022 का अवार्ड दोस्तों निजात अभियान के लिए किस राज्य पुलिस को दिया गया है? तो साथियों याद रखिएगा ये दिया गया है आपकी छत्तीसगढ़ को दिया गया है, इस बात को याद रखिएगा। किसको साथियों? छत्तीसगढ़ को ये दिया गया। साथियों तो आज के इस सेशन को यहां पर हम दोस्तों समाप्त करते हैं, याद रखिएगा। और मैं उम्मीद करता हूं कि नेक्स्ट पार्ट आपका कल आएगा। कल हम दोस्तों थर्ड पार्ट पे चर्चा करेंगे। इसकी पीडीएफ दोस्तों आप सब लोगों को अवेलेबल हो जाएगी, कल आपको सुबह इसकी पीडीएफ मिल जाएगी, कल पीडीएफ आपको अवेलेबल हो जाएगी। और पहले पार्ट की पीडीएफ मैंने दे दी है, तो एटलीस्ट इन क्वेश्चन को दोस्तों एक बार आप रिवाइज कर लीजिएगा, ठीक है। तो भाग दो हमारा कंप्लीट होता है, अब भाग तीन करेंगे। कोशिश जारी है जुलाई से दिसंबर पूरा कंप्लीट करने की कोशिश यहां पर हम कर रहे हैं। सभी लोग अच्छे तरीके से दोस्तों इन सेशंस को रिवाइज करें प्रॉपर तरीके से, इस बात को याद रखिएगा। तो चलिए दोस्तों, thank you so much and may God bless you all. अच्छे तरीके से पढ़ाई करें, मेहनत करें और जो भी आने वाले सेशंस हैं <coughs> सॉरी उन सभी के लिए दोस्तों तैयारी रखते रहें। अच्छे तरीके से आपको पढ़ाई करनी है मेहनत के साथ, ठीक है, चलेगा। तो thank you so much and may God bless you all. और जितने भी सेशंस मैं ले रहा हूं उनको देखते रहें दोस्तों, एटलीस्ट उनको आप पढ़ के जाएं जिससे आपकी दिक्कत यहां पर समाप्त हो। चलेगा, धन्यवाद, थैंक यू.